नमस्कार दोस्तों बात करते हैं सुलाउन रजी लिमिटेड की सात रुपए दस पैसे का स्टॉप हो चुका है और बारा मिलियन शीर से आपर ट्रीट किये लिए चार्ट पैटन की बात करें चार्ट आपका काफी न्यूट्रल बना है बट खबरों की अगर आप बात करें तो जो कम करना पढ़ेगा हमें भी और उसी राह में रिन्यूवल सेक्टर में काफी बड़ी इन्वेस्टमेंट आने की घूशना भी हो गई है जानी कि सुजलाउन जैसी कंपनी जो विन एनरजी हार्नेस करते हैं इनमें इन्वेस्टमेंट बढ़े गिया बात करेंगे इस वी यहां पर उनका भी बढ़ाना है तो कहीं ने कहीं यहां पर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगे तो उसे सुलाउन का स्टॉक प्राइस भी बहुत तेजी से भाग दी कि उम्मीद आपको करनी चाहिए इस अफ़ते में एक अच्छी रैली की शुरुआत हो सकती है इस अफ़ते क कंपनी है विन एनरजी में काम करती है बहुत पुरानी कंपनी है मैं कहूंगा यहां पर एक्स्पीडेंस काफी अच्छा है जिस तरह से रिसेंटली गवर्मेंट ने जो इन्वार्मेंटल डिग्रेशन हुआ है और डिवाली पे आप देखे कि इन्वार्मेंट पॉलिशन जो हुआ है बहुत सारे लोगों का अलग-अलग मानना है मैं इसमें कोई मत नहीं दे रहा हूं पटा के फोन ने चाहिए था यह नहीं फोन ने चाहिए रहे बट शुरली यहां पर आप देखोगे तो इन्वार्मेंट में जो फर्क परदा पड़ा है उसको देखते हुए यह कोले से बनने वाली जो विजली है उसका जो इसतर है कम करने की कोशिश की है मोधि साहब ने और यहां पर अनौंस कर दिया है कि अगर हमें जो पॉलिशन है उसको कम करना है तो अब इस्टेप लेना पड़ेगा और चाइनिज गवर्मेंट ने जिस तरह से अब अगर हमें वहाँ पर शूनी करना है तो हमें बड़ी पॉलिशिस फर्म करनी पड़ेंगी अगर इतने बड़ी कॉंसमें अगर मोधि साहब ने बोला है तो उसके उपर एक्शन लेना पड़ेगा अगर आप बात करें तो इन्वार्मेंट मिनिस्टर्स ने काफी काम कर स्टार्ट कर दिया है और 2030 में इन्वेस्टमेंट बढ़ाने का भी फैसला ले दिया है इनको यहां पर काफी बढ़िया फाइदा होने की उम्मीद है और यही कारण है कि मैं बोलूँगा अगर अभी तक आपने ऐसी कंप्रीज में इन्वेस्टमेंट नहीं किया है तो यहां पर तेलों का जो यूज है वो कम कर रहे हैं वैसी कोले का जो कंजम्शन है वो भी कम किया जाएगा डिमांड बढ़ी है इस समय पर अगर आप बात करें तो कहीं ने कहीं रिन्यूवल्स का जो एक उतपादन है वो बठाने की बात की जा रही है और ऐसे में आपको सु यहां पर और अब यहां से दोबारा से बाजार जो है आपको वो तेजी में आता हुआ दिखाई दे सकता है सपोर्ट की बात करें तो बाजार का जो इस समय का सपोर्ट है वो अरौंड यहीं पर है 6.60 पैसे के आसपास, 7.60 पैसे के आसपास को जो पहला टार्गेट मिलने वाला है आपको वो 8.40 पैसे का है शौक कम के लिए मैं रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा इस स्टॉक को बट्यास अगर आप लॉंगर पीरिड के लिए स्टॉक को रखना चाहते हैं तो बिल्कुल यहां पर खरिदारी करके चलो क्योंकि ऐसा स्टॉक आपको दोबारा नहीं मिलेगा जिस तरह की नई खबरे इस समय पर आई है आप देखो कि मोदी सहाब ने जो इन्वार्मेंटर कॉंक्लेव में बोला है उसका काफी असर पढ़ने वाला है इस अफटे की ट्रेडिंग पे इस अफटे में स्टॉक आपका भागता वो दिखाई दे सकता है तो इस अफटे में दिखाए देंगे इस समय जो खबरे आ रही है जो इस फॉर्म की जा रही है इन्वार्मेंटर मिलिस्टर का जो बयान आया है उसको देखते हुए रिन्यूवल्स में इन्वेस्टमेंट टगड़ी बढ़ने वाली है और सिर्फ दोमस्टिक लिए ही नहीं अ देखे चल रहा है वहां पर काफी इंवेस्टमेंट बढ़ा आप स्टॉप क्राइस आप देखिए आस्मान चू रहा है वैसे ही सुजरान में भी आप देखेंगे कि यहां पर एक अच्छा कुछ मिला और यहां से स्टॉक आपकर निकलता हो दिखाए देगा तो बिलकु य पर हैं साफ तो पर और इसी ग्रोथ की मैंने पहले भी बात की थे कंपनी के हाथ में काफी बड़े और से गुजरात में एक और अभी काम कर रहे हैं उसके उपर विन इनर्जी वन अफ द लार्जिस्ट और एनर्जी हार्वेस्टिंग सेक्टर हमारा है यहां से काफी अगर आप लंबे समय के लिए बाइंग करते हैं तो साथ रुपय का स्टॉक जो है आपका उस सतर से साथ सो और साथ हजार होने में समय नहीं लगेगा यहां पर प्टेंशिल है कंपनी में ठीक है यहां इपर बात करें अगर आप शेर होडिंग की तो एक सबस्टेंश शेर पर बात करें चाहिए आप पास्ट एक्स्पीजेंस को तौर पर बात करें पहले भी डेन्मार्क वगरा में काफी बड़े प्लांस रखे थे अपने बट क्योंकि फिर डेट वगरा काफी बढ़े प्लांस बेशने पड़े अभी इंडिया में सेटल कंपनी है और ग्लूबल पर अगर आप देखते हैं तो डिलिवरी पैटर्न आपका काफी बढ़िया है साफ दरूब 62% 61% उससे पहले 50% उससे पहले 67% उससे पहले 47% तो कहीं नहीं पर से अच्छी खासी डिलिवरी उठाए जा रही है सुदॉन नर्जी में एक्किमिलेशन का जोन बनाये गया है ल की पॉलिशी को जब तक इंप्लिमेंटेशन में नहीं लाया जाएगा अब जिब बात हुई है इंप्लिमेंटेशन में लाने की यहां से स्टॉक अप का निकलता हुआ दिखाए देगा इसलिए खरीदारी बिल्कुल करके चलो पहला टार्गेट आपका नो रूपे के आस- अगर गिरावाट होगी तो आवरेज कर रहोगा यहां पर लगातार अच्छा इसलिए के लिए मैं सजेस्ट करूँगा आपको यहां पर खबरे बहुत अच्छी है अगर आप न्यूज वगरा पढ़ते हो तो मुझ साब को पढ़ो अनाउंस्मेंट काफी एच्छ हुई है दो यार सेतर तक नेट कारवन जीरो अमिटर कंट्री बनाएंगे हम अपनी देश को और इसी वज़े से कोले का जो यूज है और गैस वगरा का यूज है उसको भी कम किया जाएगा यहां पर साफ तो पर रिनियोल्स का वरूसा होने वाला है तो रिनियोल्स में इनर्जिक को होड़ करें यहां पर वो लोग जिन लोगों ने और्यडी खरीदारी कर रखी चाहे आपने यहां पर खरीदारी की हो आप स्टॉक को होड़ करें अगर आपने खरीदारी नहीं किया तो बिल्कुल बाइक लो बाय और डिप्स लगाना है दस साल के लिए इंवस्मेंट कर की बिनमा जाना, थैंक यह वोचिंगा ने इस प्रीज को में लोगर को सुछना हो तो